आज हम आप सभी को दिखाने वाले हैं Hum Ne Kheto Mai kya kya Laga Rakha Hai. तो यहाँ पे चने का साग है, मूली है और गाजर, मेथी, सलगम, पालक, बहुत सारी चीज़ें। और ये है लहसुन, जो कि इसका नलाव अभी नहीं किया है, जो ये खरपतवार है वो नहीं निकाला गया है। और ये जो साइड में क्यारी है इसका अच्छे से निकाल दिया है। और ये बो रखी है हमने मटर, जो कि अभी उगना शुरू हुई है, क्योंकि हमारे यहाँ पे इसी टाइम पे मटर बोई जाती है। यदि जल्दी बोते हैं तो वो उगती नहीं। और साथ में बो रखे हैं गेहूँ। और ये हमारा बाग है मौसमी का, जिसमें कि एक नींबू का पेड़ है और इसमें इतना ज़्यादा नींबू लगता है, इतना ज़्यादा नींबू का फल आता है इसमें, बेहिसाब का एक पेड़ है, लेकिन इसमें फल इतना ज़्यादा होता है, बहुत ही अच्छा पेड़ है। लेकिन इसका अचार हमने डाला था उतना अच्छा नहीं बना जितना बारीक नींबू का बनता है, छोटे नींबू का बनता है, उतना अच्छा अचार नहीं बना। और आज मैं बहुत दिनों के बाद ही अपनी वीडियो डाल रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे कारण रीज़न है जिस कारण से मैं अपनी वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ। और यहाँ से मैंने दो तीन नींबू तोड़ लिए, वैसे नीचे भी नीरे टूट के अपने आप गिरे हुए, क्योंकि सर्दियों में इतनी ज़रूरत नहीं होती है नींबू की, कम ही लगता है। गर्मियों में तो चलो नींबू पानी पी लेते हैं, लेकिन सर्दियों में नींबू की कम लागत होती है, मतलब कम यूज किया जाता है। तो यहाँ पे मैंने एक दो नींबू ऐसे ही तोड़ लिए हैं। और सुबह सुबह का समय बहुत ही ज़्यादा ठंड होने लग गई है खेतों में। शहर में, गांव में इतनी ठंड नहीं है, लेकिन खेतों में धुंध पड़ना शुरू हो चुका है। और आपको यदि मेरा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। और एकदम साफ वातावरण है बिना पोल्यूशन का। और यहाँ पे हमने बो रखे कासनी, जिनके गाय भैंस है उनको पता होगा कासनी क्या होती है। ये उनका चारा होता है, उनको खिलाई जाती है और ये सर्दियों में ही बोई जाती है। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा फोग फोग हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा ठंड थी। हम भैया दूज पे गए थे तो इतना अच्छा मौसम था, आ, अच्छा लग रहा था। वैसे तो अब सर्दियाँ आने वाली आने वाली क्या आ ही चुकी है, लेकिन खेतों में और भी ज़्यादा सर्दी है मुकाबले गांव और शहर के। और यहाँ पे और मूलियाँ बो रखी, शायद ये दो अलग-अलग टाइम पे बोई गई, क्योंकि ये मूली थोड़ी सी मोटी लग रही है, जो साइड में बो रखी है वो बिल्कुल बारीक बारीक है। तो चलिए हम अपने इस व्लॉग का करते हैं यहीं पे एंड, और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आपको हमारा ये व्लॉग कैसा लगा। तब तक के लिए बाय बाय।